हेलो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम जानेंगे अन्तिया श्रम का इंग्लिश मीनिंग क्या होता है अन्तिया श्रम का इंग्लिश मीनिंग होता है फ्यूनरल होम अन्तिया श्रम का इंग्लिश मीनिंग होता है फ्यूनरल होम इसे हम एक्जांपल से समझते हैं Example, we went to a funeral home. यहां, funeral home का मतलब है अन्तियाश्रम. उदाहरन, हम एक अन्तियाश्रम में गए.